हेलो फ्रेंड्स, वेलकम तो CMT, केरियर में एक टिटोरियल में आपका स्वागत है, मैं रमन कुमार लेके आया हूँ आपका डीटेल सिलेबस फोर CBT1 और CBT2 यानि की जो इससे पहले मैंने आपको बताया था कि स्कीम कैसा रहेगा CBT1 और CBT2 में, अब आपका डीटेल सिलेब सिलेबस का टोटल जो पूरा आपका लगभग 40 एराउंड पेज का है, पूरा PDF हो, आपको डिस्किप्शन में इसका मिल जाएगा, टोटल पोस्ट जैसा कि मैंने बताया कि 14,033 है, RRBJ Recruitment 2019, काफी चेंजिज हुए हैं इस बार, सिलेबस में भी, एक्जाम के पैटर्न में भी, तो आप लोगं को clarify कर देना चाहता हूँ, कि इसमें क्या सिलेबस रहेंगे, क्योंकि पहले से बिलकुल चेंज है, टोटली चेंज है, कुछ भी similarity नहीं है, पहले जो एक्जाम होते थे और अभी में, तो आप लोग उसको देख सकते हैं, तो सबसे पहले CBT1 की बात करे तो यह आपका CBT1 का सिलेबस है, CBT1 की बात करें, तो जैसा कि मैंने उसमें बताया था कि mathematics के आपके 30 questions आएंगे, जो कि आपका each question 1 mark का होगा, 30 into 1, that means कि यह आपका 30 marks का होगा question, तो सबसे पहले question will be objective type होगे, and multiple choice, यानि MCQ होगे, are likely to include question pertaining to, first में जो mathematics है, जिसके 30 questions आ रहे हैं उसमें आपके पहले तो number system रहेंगे, number system में आपको पता ही है कि क्या सब हैं आपके, उसके बाद board mass रहेंगे, कैसे solve करते हैं, अभी LP वाले भी exam हुए थे, कापी board mass के question थे, फिर decimal के रहेंगे, fraction रहेंगे, LCM, SCF पे question रहेंगे, ratio and proportion पे question रहेंगे, percentage पे रहेंगे, mensuration होगा time and work पे question होगे, time and distance पे question होगे, simple and compound interest पे question होगे, profit and loss पे question होगे, algebra होगा, algebra में भी मैं बताऊंगा कि क्या क्या आ सकते हैं, तो वो सारे हमारा भी crash course भी हम लाने जा रहेंगे, आपके second January से crash course इसका start हो जाएगा, साथी साथ जो लोग LP का CBT2 देने बाले हैं, उनके लिए भी जो trade हैं आपके electronics mechanics उसके भी आपके आएंगे, और इसका जो combine क्यूंकि उसमें भी जो syllabus हैं लगभग आपके ये mathematics section और general science section बहुत सारे similarities हैं, तो अभी वो भी start करेंगे, आपके second January से इसका JEE का आजाएगा, आपके, दूसरी बात है आपके, कि geometry रहेंगे, trigonometry रहेंगे, elementary statistics जिसमें कि आपका mean, mod, median इससे related question होते हैं, square root रहेंगे, age calculation होंगे, calendar and clock पे question होंगे, pipe and system पे question होंगे, mathematics में, जिसका की total weightage है आपका 30 marks, 30 marks, दूसरी बात है, second में आपका आता है यहाँ पे general intelligence and reasoning, जिसको की आप लोग reasoning भी बोलते हैं, जिसके 25 question होंगे, 25 question, each question, one mark, जो की 25 marks का होगा, जिसमें की आपका analogy होगा, जिसमें word analogy बेगरा यह सब होते हैं, alphabetical and number series, जो की missing series, कुछ एक फिलिंदी balance रहेगा, कि इसके बाद क्या series होगा pattern, फिर coding decoding होगा, जिसमें ABCD बाले जो alphabetical coding decoding होते हैं, mathematical operations होंगे, relationship होंगे, वो blur relation बेगरा, slowly jump होंगे, जिसमें की आपको, जैसे की आपके questions होते हैं, कि all potatoes are vegetables like this type के, उसके बाद आपका jumbling होगा, यानि की इसमें नया jumbling इंट्रोड्यूस किया गया, पहले jumbling नहीं था, LP वाले में, तो jumbling होंगे, sentence रहेगा, उसको आपको, उसके according आपको, वो jumble करना रहता है, फिर when diagram होंगे, DIP होगा, data interpretation and sufficiency, ALP में, last में, जितने भी exam होए थे, दो, तीन question, चार question आपके, DIP पे आपके दिये हुए थे, data interpretation and sufficiency पे, तो ये भी काफी questions आये थे, तो ये होगा, conclusion and decision making होगे, यानि की conclusion statement और conclusion वाले questions, similarity and differences होगे, analytical reasoning होगा, classification, direction, statement, argument and assumption, इस सब पे आपके होगे, next ह आपका general awareness, यानि की, जो current affair वाले section तो इसमें देख सकते हैं, पहले तो knowledge of current affair, जो कि आजकल जितने भी आपके exam हो रहे हैं, maximum question सारे आपके current affair पे ही रहते हैं, दो, तीन question आपके previous रहते हैं, Indian geography, culture, history of India भी रहेंगे, including freedom struggle, यहाँ पे देख लिजे, freedom struggle, आपका freedom struggle, जो है, clearly mentioned है, then है, आपके Indian quality भी रहेंगे, Indian constitution भी रहेंगे, Indian economy भी रहेंगे, environmental issue concerning India and the world, sports, general scientific and technological development, etc, यह सब रहेंगे आपके general awareness से related, थोड़ा सा different है, आपके ELP वाला जो हुआ था उससे, तो इसके जो weightage होंगे, आपके 15 questions होंगे, 15 marks के, दूसरा है general science, तो general science में आपका physics, chemistry और life science, जो की biology होता है, 10th extender, जो CBSC का आपका syllabus है, उसके according होगा, तो general science के हम लोग start करेंगे, सबसे पहले general science से start करेंगे, आपके class course में, काफी अच्छे तरीके से कराया जाएगा आपनों को, tension लेने की ज़रुरत नहीं है, तो general science का 30 questions काफी weightage है, आप देख सकते हैं, कि mathematics और general science को अगर मि weightage हो जाता है, जो की काफी है, आपका, दूसरा बात है, कि general science में आपको बताई दिया, physics, chemistry और life science रहेंगे, total आपका इससे होता है, 100, 100 में से सबसे ज़्यादा weightage आपका mathematics और general science के हैं, general science आपका scoring होगा, क्योंकि general science को solve करने में, आपको time कम लगेंगे, mathematics फोरा लिंदी आता है, उसमें time भी लगेंगे, तो आप लोगों को general science काफी अच्छे से करना होगा, और इस बार question ALP, CBT की तरह नहीं, आपके, वो थोरा सा आएगा, आपके standard वाले questions आएंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि आप लोग engineering का, जो student है, उनका, वो exam ले रहेंगे, तो आपका paper उतना easy नहीं आएगा, जितना की ALP technician का था, total time इसमें आपका डेर घंटे रहेंगे, यानि की 90 minutes रहेंगे, और 100 question रहेंगे, और ये जो होगा, ये qualifying nature का होगा, next देख लेते हैं, ये जो हैं आपका CBT2 का, CBT2 का देख रहेंगे, जो सबसे ज़्यादा जो बदलाव किया गया है, पह काफी changes हुए हैं, जो की technical ability वाले portion है, तो इसमें general awareness में same है, वही knowledge of current affair, Indian geography, culture, history, India, including freedom struggle, जो के अभी मैंने discuss किया, और दूसरा है आपके physics and chemistry section, जो की देख सकते हैं, 10th standard CVSC syllabus है, physics chemistry, तो ये काफी अच्छे से आप लोगों को करना परेगा, physics chemistry हम करवाएंगे, इसका पूरा physics chemistry क इसके लिए आप लोग tension Linux जोरत नहीं है, crash course second से start हो रहा है, आपके बहुत जल्द, basics of computer applications, जिसमें architecture of computers, input-output devices, storage devices, networking, operating system like windows, unix, linux, ms office, various data representation, internet email, website, web browser, computer virus, etc, तो ये आप देख सकते हैं, तो ये जो है, आपका ये बाला तीनों चीजें, general awareness देख सकते हैं, physics chemistry, basics of computer application, और एक है basic environment and pollution control, जिसमें कि आपका basics of environment, adverse effect of environmental pollution, control, estergy, air, water and noise pollution, their effect and control, waste management, global warming, acid rain, ozone, depletion, ये जो चार सिक्षन हैं, वो सब के लिए common रहने वाले हैं, जितने भी आपके category हैं, जितने भी branches हैं, जो है light branches हैं, आप देखेंगे, उस सब के लिए आपका ये जो है, common रहेंगे, जो कि इसका weightage हैं, आपका 50 marks का, अब यहाँ पे जो technical ability हैं, ये आपका जितने भी allied branches हैं, जिसे कि civil allied, mechanical allied, electronics, और electrical, सब के ये जो section है, technical, clearly मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये सब के अलग-अलग exam होंगे, दूसरी बात है कि CBT2 में, CBT2 में आपको calculator भी दिया जाएगा, virtual calculator allow किया जाएग तो इसका मतलब है कि आपका जो question होगा, numericals भी होंगे बहुत जादा, तब calculator allow कर रहा है, जो कि generally JE वाले exam में calculator allow नहीं रहता है, इसका मतलब आप लोग समझे कि paper आपका tough होने बाला है, जैसा पहले होता था, वो कुछ भी वो pattern नहीं रहने बाला है, paper आपका भी DFCCIL का, जो CB जो लोग electronics का दिये होंगे, उनको पता होगा कि कितना lengthy paper आया था, तो आप लोग एकदम detail में आप लोगों को पढ़ना पढ़ेगा, काफी time है, जो कि आपका CBT1 अप्रेल में होने बाला है, तो CBT2 मुझे लगता है कि जुलाई अगस से पहले, अगस से पहले नहीं होगा, तो आप लोगों को अभी से पढ़ना पढ़ेगा, आपको इसका थोड़ा सा technical अभी से देखना पढ़ेगा, क्योंकि competition बहुत tough होने बाला है, क्योंकि इस दिए tough होने बाला है कि इच ब्रांच के अलग-अलग questions आने बाले हैं, तो आप लोग समझ सकते हैं उससे, तो total marks इस सारे points दिए हुए हैं, तो ऐसे आपके रहेंगे, construction, sub-structure, यह construction देख सकते हैं, building finishes, building maintenance, building drawing, concrete technology, surveying, यह सब आप देख सकते हैं, दूसरा बात है, यह CAD, यह geotechnical engineering, hydraulics तो काफी ज़्यादा है, 21, around environmental engineering तो बहुत ज़्यादा आपका, civil बालों का around 24 यहाँ पे topics हैं, estimating and costing contracts and account, तो इसमें आप देख सकते हैं, दूसरा है, electrical and allied engineering jam group, तो हमारा जो crash course में होगा, हमारे crash course में आपका, जो 50 marks का common है, 50 marks का common part है, वो common part तो आपका सबका है, वो कराया जाएगा, दूसरी बात है, कि जो पूरा focus होगा आपको, electrical branch बालों के लिए, हमने पहले से, जो faculty हमने hire कर रखा ह electrical branch के लिए, और आपके electronics branch के लिए भी faculty हमें hire कर रखा है, तो एकदम electronics तो मैं खुदी पराता हूँ, electrical के भी common, जो आपके हैं, वो मैं कराता हूँ, और जो खास करके, जो next जो यहाँ पे, जिसे आपके हैं, यहाँ से measurement, measuring instruments, electrical machine, इस सब के लिए, मैंने दूसरा faculty यहाँ पे र आता है, अगर faculty available होते हैं, तो उन लोगों को भी कराया जाएगा, electronics, electrical और CSIT बालों को कराया जाएगा, इसमें देख सकते हैं, जो subject है, electrical के basic concepts हैं, जिसमें network theory बाले, concept of resistance, inductance, capacitance, यह सारे हैं, circuit law है, किर्चॉप law, यह आपके देख सकते हैं, simple circuit solution, using network theory बगरा, जो आपके, थेम components, polyphase system, 3-phase power, DC and sinusoidal RC circuit, measurement and measuring instruments हैं, तो यह आपके जो देख सकते हैं, frequency and phase angle, energy meter, AC bridges, यह सारे हैं, फिर हैं, आपके electrical machines, DC machines, AC machines, transformer, तो इस सब के लिए हमने faculty पहले से hire कर रखा है, वो आप लोगों को कराया जाएगा, electrical machine, उसके बाद synchronous machine है, फिर generation, transmission and distributions हैं, फिर आपके estimation and costing है, utilization of electrical energy है, और basic electronics है, जिसमें कि आपके various, PN junction diode, transistor, NPN, BJT, JPAT, simple, यह सब आप दीख सकते हैं, next है आपका electronics and light, जो इसका कि मैं पूरा syllabus करवाता हूं, complete syllabus, जो कि मैं खुदी पराता हूं, इसमें आपका आधा part मैं कराऊंगा, आधा part दूसरे जो आपके faculty होंगे, वो करवाएंगे, जो कि electrical वाले, तो इसमें आपका electronic components and material है, जिसमें conductor, semiconductor, जो कि material science आप लोग कह सकते हैं, तो यह आपका हो गया material science, दूसरा है electronic device and circuit, जिसको कि EDC बोलते हैं, PN junction diode, thyristors, diode and diode circuit, junction transistor, यानि कि JPAT, MOSFET, इसमें oscillator, multi vibrator, counter, rectifier inverter, UPS है, digital electronics में आपका number system, binding code, बुरी अनलजर, यानि कि प यानि कि आपका analog वाले circuit जो है, कि operational amplifier का आपका non-linear application, voltage regulator, timers, phase lock loop, microprocessor and microcontroller भी है, तो microprocessor 8085 का programming बगरा भी है, तो यह सारे चीज़ें आपको करवाए जाएंगे, नेश्ट है आपके electronic measurements, तो measurements आपके इसमें भी है, electrical वालों के लिए भी है, और अपने में भी है, तो देख स engineering में, simply आपके analog communication, modulation technique, multiplexing technique, wave propagation, transmission line है, जो कि EMT वाले section में होते हैं, YFC है, optical fiber communication, fundamental of public access system, electronic exchange, radar, cellular and satellite communication, यानिकी wireless communication का भी है, तो total vast slivers है आपको कि काफी easy slivers है, data communication and network है, जिसमें कि आपका data communication आप लोग परे होंगे, बीटेक में भी network and network devices, LAN, WAN, ये सब internet working, ये सारे, programming भी है, computer programming, आपके programming concept, fundamental of C है, C++ operator है, C control statement है, function, array, string, and pointers, file structure, data structure, DBMS, इसके लिए भी हमने अलग से faculty रखे हैं, ये आपको करवाएंगे, DC circuits हैं, जिसमें कि DC fundamental, magnetic, thermal and chemical effects of electric current, earthing, installation, maintenance, testing, तो ये सारे चीज़, हैं, आपके उसके बाद, आपके mechanical and allied engineering बाले हैं, जिसका कि आप देख सकते हैं, ये syllabus, ये सारे आपके syllabus हैं, सौम बगर, machining, welding, grid, grinding, finishing process, metallurgy, ये सारे आपके syllabus हैं, fluid mechanics, industrial management, thermal engineering, ये देख सकते हैं, कि आएंगे, CBT1 के लिए भी, CBT2 के लिए अभी से कीजिए, technical क्यूंकि काफी आपको भाष्ट आने वाला है, syllabus, ऐसा नहीं है, कि आपको EG आएंगे, DFCC, IEL के जो जो एक्जाम दिये होंगे, उनको पता होगा कि कितना difficult question आया था, तो question का level कुछ भी हो सकता है, तो आपको throw out पूरा syllabus अच्छे से करना होगा, हम आप लोगों को promise करते हैं, कि बहुत अच्छे से आपका technical जो electrical वाले हैं, और electronics वाले का बहुत अच्छे से करवाएंगे, हमने जो computer वाले सिक्सेन हैं, उसके लिए भी अलग faculty रखा है, electronics का पूरा मैं खुद करवाऊंगा, और electrical के जो basic, जो machine वेगरा हैं, transformer हैं, ये सारे चीज़ें के लिए भी अलग faculty रखे हैं, वो भी आपको करवाएंगे, तो आप लोग निश्चिंत रहें, हमारे चैनल से बने रहें, जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियें, अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, आप लोगों को काफी फाइदा होने बाला है, चाहे जनरल साइंस का भी हमने DFC CIL करवाए थे, आप लोग उसमें देख सकते हैं कि maximum question हमारे वीडियो से थे, तो आप लोग इत्मिनान रखिए, आप लोगों का कोई भी questions चूटेगा नहीं, बहुत अच्छे से preparation करवाया जाएगा, इसे चैनल से बने रहें, आप लोग फॉर्म भरिये, कोई भी doubt हो तो आप लोग पूछ सकते हैं, और फॉर्म के लिए भी आपके vacancies बेगरा इसके लिए आपका दो जनवरी को जैसे ही आएगा, क्या process है, सब कुछ बताया जाएगा आपको, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक किजिए, शेयर किजिए, जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, तो थैंक्यू फर वाचिंग CMT, एस्टेटियून CMT.